मैं हूं अल्फी और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. आदिल खान ने राखी सावंत से तलाक के बाद 3 मार्च को गुपचुप तरीके से बिग बॉस फेम सोमी खान से शादी कर सभी को चौंका दिया था। आदिल ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर तस्वीर शेयर कर अपने फैंस को इस बात की सूचना दी थी। राखी ने बाद में अपने एक्स शौहर के लिए एक वीडियो भी शेयर कर उन्हें काफ़ी कुछ भला बुरा कहा था। अब आदिल ने राखी को लेकर कई बड़े खुलासे किए हैं और राखी संग अपनी शादी पर कई बड़े सवाल भी खड़े किए हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में आदिल ने छुपकर निकाह करने की वजह का खुलासा किया। उन्होंने कहा, हमने इसलिए छुपकर निकाह किया क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि किसी भी तरह की नेगेटिविटी हमारे पास आए। मैं और सोमी एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश हैं और राखी के साथ मेरा रिश्ता अब पूरी तरह से ख़त्म भी हो गया है। ये सब बातें करने का अब कोई भी मतलब नहीं है। आदिल ने आगे कहा कि उनकी कभी राखी से शादी हुई ही नहीं, क्योंकि जब वो उनके साथ थी तो पहले से ही शादीशुदा थी। आदिल ने राखी पर उन्हें बदनाम करने का भी आरोप लगाया। आदिल ने कहा कि राखी उनके साथ होते हुए भी पहले से शादीशुदा थी, जिसे लेकर केस चल रहा है। आदिल ने बताया कि राखी के साथ उनकी ज़िंदगी काफ़ी ख़राब हो गई थी और सोमी के साथ वो एक नई शुरुआत करना चाहते हैं।